तो व्यूटुम तो महत्माजी टेक्निकल यह वीडियो मैं आपके लेकर आया हूँ कि यारं कॉंटेंट कहां से लाए अगर मॉटिवेशनल वीडियो बनानी है मैंने लास्ट विडियो बनाया जहां मैंने आपको बनाया कि किस तरीके से आप audio record करेंगे नहीं बनाया तो description link है या just इसके बाद वाली ही वीडियो है जाके देख लीजिए कि कैसे आप अपनी audio record कर सकते हैं सर्फ mobile से लेकिन content की दिक्कतारी थी बहुत सारे comments कि सरक content कहा से ला और मैं आपको बता दूँ भरा हुआ है content इतना content है कि कभी खतम ही नहीं हो कोई भी बुक अगर आप ले लो अगर आप उसकी audio book record करते हैं तो तकरीवन 7 hours लगते हैं आपकी वीडियो कितने मिनट की होती है आपकी वीडियो होती है पांच मिनट की भाई मोटिवेशनल कोट्स बनानी है अब आप इसको 7 hours से डिवाइड कर लो तकरीवन 420 मिनट होते ह और पांच से डिवाइड कर लो तो 80 70 80 वीडियो बनेगी एक किताब से तो 80 वीडियो बन जाए इतना कॉंटेंट है आप रहार आप सो को सो है यार वर्ल्ड के जितने भी टॉप रिचेस्ट परसन है उनको जब बुद्धिय भराष्ट हुई ना तो कहा है भारत आए उतरा ग्यान है अगर आपने ट्रैवलिंग करना शुरू किया मैं आपको बता नहीं सकता मार्ग जगब पहले अगर आप बिल गेट से शुरुवात करो बिल गेट को देख लो जब उनका दिमाग भटका बिजनस खराब हुआ भारत की तरफ आए उसके बाद स्टीब जॉब भार अगर इंडिया में देखो तो मैं आपको लेकर चलता हो तो याप समझ रहे हो एक किताब से असी-असी वीडियो बन जाया यार इतना कॉंटेंट है और आपको कोई कॉपी राइट नहीं अगर आप एक बुक को पूरा चाप देते हो ना तो कॉपी राइट आया और बोले भाई हमारी बिक्यागी क्या से आपको पूरा याद रखोगे मेरी किताब हमालो यह यह बुक है अब यह बुक है मैंने यहां पर लिखा है कोई भी एक रेंडम मैं टॉपिक ले लेता हूं कि लव लाइफ एक स्टूडैंट के जीवन में लव लाइफ भी होता है अब आपने यह पड़ा कि स्टूडैंट में बहुत से ऐसे इंसिडेंट रहे हह जहां पर आपकी लाइफ में कटसे से घाटनाइं होती है है जहां पर कोई किसी को लड़की को या लड़के को देखके आप अपने आप में कुछ परिवर्तन महसूस करते हैं अब आपको एक्जेक्ट थोड़ी चे अपना है तो बंद कर दो वीडियो बनाना जब इतना ही समझ नहीं है कि क्या बनाना है मतलब एक्जेक्ट कॉपी पे से 2013 में 2016 में यूट्यूबर बना हूँ 2013 में एक पेज था पेज का भी नाम ले लिता हूं आज एक पेज था उसका नाम था मैंने स्क्रीशना डखा यहां लगा दूंगा बजाबते उस पेज का नाम था कि मन्जिल तो मिली जाएगी बढ़कते बढ़कते गुमराह तो तमसे मिलेगा वो जीच जाएगा यह लाइन मैंने लिख के आप देख रहे हैं अब जैसे टूटी-फूटी इंग्लिश में लिख के मैंने सज्जन को भेजा और अपना फोन नम्मर भी दिया मैंने का सर प्लीज इसको पब्लिस कर दीजे और मेरा नाम लिख दीजे का लोगो को सुरुवात तो बच्पन सही थी जब साथी आठी की मोटिवेशन क्या है रॉंटे खड़े हो जाते थे मास्टर कहता था कि मैं पत्थर पिखला जेता हूं मैं वह चीज होनी चाहिए आपके अंदर आपके नहीं हो पाएगा यह चीज चाहिए आपके अंदर जु कोर्स है वह 45 परसेंट आफ कर रहा हूं पूरा जीरो से लेके एडवांस लेवल तक का इसमें सारी चीजें है और जो डिजिटल मार्केटिंग है वह तेरह हजार का कूर्स सिर्फ साड़े छे हजार रुपे में है साथ में आपको ऑफर में मिल रहा है वन यह की होस्टिंग कंप्लीट टुटोरियल्स आपको हैंडोल करके मोवाइल से आप कैसे रिडिंग कर सकते हैं सबको सिखाया जाएगा साथ में 5 बेस्ट सेलर मॉटिवेशनल एबुक 20 डिजिटल मार्केटिंग एबुक्स आप एबुक्स पढ़ सकते हैं और लाइफ की डाउट क्लासेज मेर आज से एक दो दिन का ही है आप देख सकते हैं यह सिर्फ 300 सीट के ऊपर है तो देर नहीं करना है आपको कॉल करके आदो शीट्स बुक करनी है या फिर डिस्कॉप्शन में लिंक है तो डिरेक्स कोर्स में इंडॉल करना है तो चलिए थोड़ा सा में आगे बढ़ जाता हू अपने टॉपिक पे कि आप समझ पा रहा है हूं कितना कॉंटेंट है चलो थोड़ा इंटरनेट पर चलते हैं मॉटिवेशन कोट्स की आपने बात करी है सिर्फ लिखना है मॉटिवेशनल कोट्स इन हिंदी इमेज बेचले जाओ यह सारे कोट्स इतने मिल रहे हैं अब जैसे माली जिए एक लाइन लिखी होती यह ली लिखी होती कि नीदा फाजली का नाम लिखा होता है नाम नहीं है तो कोई बात नहीं एक लाइन है कि ढून लो नक्से पे कोई और शहर इस शहर में तो सबसे मुलाकात हो गई है ना बहुत नीदा फाजली के लाइन बड़ा पॉपलर लाइन है कि ढून लो नक्से पे कोई और सहर इस सहर में तो सबसे मुलाकात हो गई तो अगर आपको इसको बोलना है अगर आपको पताए कि नीदा फाजली जी ने ल सकता है लेकिन मन से हारा हुआ इंसान कभी जीत नहीं सकता लाइन जुड रही है अपने आप एक लाइन नहीं थी और अगर आपको एंड में आना है किसी ने क्या खूब लिखा है किसी ने क्या खूब लिखा है इसमें कोई copyright का चक्कर नहीं है यह मैं आपको लिखके देता लेकिन मन से हारा हुआ इंसान कभी नहीं जीत सकता या कभी नहीं जीत सकता थोड़ा अपने संटेंस को आगे पिछा आप कर सकते हैं नहीं भी करेंगे तब भी चलेगा कोई copyright नहीं आता आपको यह पूरा पिक्चर कॉपी नहीं करना है कि उठाया YouTube पर डाल दिया नहीं ख कितने अच्छी बाते हैं अकेले रहना बहुत अच्छा है वजाए उन लोगों के साथ रहना जो आपकी कदर ही ना करें ऐसे वोट्स पर यह वर्ड़ अब तब बोल पाएंगे जब आप इसकी प्रैक्टिस करेंगे फपोस्ट यह लाइन में पहली बार सुनता अकेले रहन बहुत अच्छा है वजाए उन लोगों के जो साथ बजाय उन लोगों के साथ में रहना जो आपकी कदर ना करें पहले तीन वाद पाड़ों गहां चौति वारी डि बडूमा अपकी अज他的 से अकेले रहन बहुत अच्छा है वाद 19 ृव रहना बहुत अब Faculty को सब से आप तो इसा लगता है कि दूसरा हमारे लिए वीडियो बनाए और हम देखते रहें और ना हमारा हो ऐसा हो सकता है पॉसिबल है नहीं है पॉसिबल और अच्छे चीज़ जो है वह पोएम में आ जाती है पोएम जो आप लिखेंगे तो पूंब वाली वीडियो आपको मिल तो दोस्तों I hope थोड़ा से अग्रेसिव बीच मुआ था बड़ इसलिए कि मैं देखता हूं कि लोग हार मान जाते हैं हार क्यों मनना यार जब मैं स्टार्टिंग में उठा था मैं हकलादा था आपको पता नहीं है मैं हकलादा था मेरी दादी मुझे भी मिली है दिली आई मिरा नाम का थुद थो अब्रेश हैर वाले श्रड मैं यह वाले शंद मी बहुता था अब आरे टल भूलना भी है तो पहले को इवर्ड लगा के बूलता था कि वह हक लाऊ नहीं है मुगत है सेवइंग आप एजमिडज इंडद को एंपे कि कैसे बूल रहा हूं है तो आप तो कहते हैं ना गॉट ग्रेस बोल पार है यार यह सब इस और एक्सक्यूज इसको इग्नोर करके आगे बढ़ना है अपने को सो बस यही कहूंगा और जितने भी मेरे स्टूडेंट जुड़े हुए है और जो लोग मुझसे जुड़के काम करना चाहते हैं बिलकुल स्टेप बाई सीखिए तभी चीज़े हैं यूटीबर यूटी पर कॉंपटीशन है मैं मानता हूं कॉंपटीशन है तभी तो बेस्ट बनेंगे ना राइट तो बेस्ट पहले तो हमारे टाइम पर जब मैं जाता था चादनी चौक में समान खरीदने यूटीब पर क्या है आप जूड़ सकते हैं बस दोस्तों इस वीडियो में इतना ही मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद